जैसरी कृष्णा राधे राधे आज आपके साथ हम जुड़े हैं वास्तु की बाते करने वास्तु सास्त्र में कुछ ऐसे पौधे के बारे में बताया गया है जो घर के लिए बहुत सूप होते हैं लेकिन कुछ पौधे हैं जिन से बचके रहना चाहिए क्योंकि ये पौधे अपने साथ नकात्म कुर्जा को लाते हैं जीवर में मुस्किने बढ़ा देते हैं आप लाग प्रियास कर लो आप ना प्रसन रह पाओगे ना धन से बचा पाओगे और ना आपका स्वास्त अच्छा रहेगा इसलिए ये जाना आवस्तिक है कहते हैं घर में पेड लगाने से हर्याली आती है और घर में रहने वाले लोगों का स्वास्त अच्छा रहता है लेकिन कि आपको पता है वास्तू कि नुसा और कुछ पौदे बहुत सुभ होते हैं और घर में लगाते ही आपको भागे का साथ आपको मिलने लगता है बरकत चल मिल जाती है घर में सम्रिद्धी आती है हल्दी का पौधा अगर हल्दी का पौधा अपने घर के गमले में भी लगाते हैं तो नेगेटिव इनर्जी आपको परिशान नहीं करती और हल्दी में अगर फूल आ जाए तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में खुशाली अब बस आने वाली है अपरा जीता जिसको हम कृष्ण कानता भी कहते हैं नीले रंग का पुस्प लगता है और इस पुस्प को भगवान स्री हरी ही नहीं बलकि भगवान स्री कृष्ण सिप जी और गनेज जी मादुरुगा को भी अतीप्री है लाल रंग का गुलाब का पुस्प आप कभी भी कहीं भी लगा सकते हैं लेकिन माना जाता है घर के अंदर लाल रंग के पुस्प नहीं लगाने चाहिए घर से बाहर आप छट पे बालकनी में या खुले अस्तान पे लगा सकते हैं नारियल का पौधा है कहते हैं जिस घर में नारियल का पेड लगा होता है उस पास्तु दोस्त ना लगे तो समझ के लगाएंगे अब हम अगर एक खास पौधे की बात करें तो वो है आकड़े का पौधा जो भगवान गनेज जी का पौधा भी कहते हैं और सिप जी को अतीप्री है इस पौधे को अपने घर से मुखे दरवाजे के बाहर दाहिने तरफ आ और लोगों की बुरी नजर भी आप लोगों पर नहीं पड़ेगी तुलसी का पौधा जिसको हम मालक्षमी का सुरूप मांते हैं हर किसी के घर आंगन में है कहते हैं घर पर मुसीबत आती है तो पहले तुलसी चाहती है कहने का तात पर अपने उपर ले ले लेती है आपके कि आसपास आम का प्टेड़ होना अच्छा नहीं माना जाता बच्चों पर बुरा अशर पड़ता है और आप नीम का पौधा लगाते हैं तो अच्छा है अगर अंडे की पौधे की बात बहतर होगा और वेवाहिक जीवन भी बहतर होगा आपका इस बात को हमेशा याद रखिए असोक का पौधा जिस घर में असोक का पौधा होता है उस घर की सोक दुख दरिद्धा परिशानी सब समाप्त हो जाती है बच्चों के बुद्धी भी तेज होंगे और पैसा भी ठीक पास की किसी मंदर में लगा सकते हैं अगर आपके घर में है तो अंव्रोग का पौधा इसको भी घर में मत लगा फ़ल दार पौधे ना तो घर में लगाना चाहिए और नहीं फ़लदार पौधे का पेडव का लकड़ी होता है उसका यूज काथान तरक्की नहीं करेंगी और केक्ट्स तो भूल कर भी ना लगा है जीवन में सिर्फ मुश्गेन ही बढ़ाएंगा और और कुछ नहीं क्योंकि किपने साथ सर्फ मुश्गेन लगाएं परिसानिया लाता है अब यह जैसे कि बर्गत का पौधा पीपल का पौधा यह सब इसके साथ ही इमली का पौधा घर में मत लगाईए और घर के आसपास भी है तो उसको हटाने का वेवस्था करवाईए क्योंकि इमली के पेड़ पर बुरी अत्माओं का वास होता है इसलिए इस बात का ध्यान रखिए अब ये है इसको कहते हैं महंदी का पौधा क्या आपको अब जैसे कई बार होता है आपके घर में पूस पाए हैं फूल अपने रखे हैं फूल दान में उठाकर साइड पढ़ा हुआ है सुखावा पूल बुके है पढ़ा हुआ है उसको पढ़ावा मत रने दे उसको तुरंत घर से बाहर निकाले क्योंकि ये घर की नकात मकता को बढ़ा देता है कपास का पौधा कहते हैं इस घर जिस भी घर में या घर के आसपास होता है वहां असुपता जादा होती है निके डिप्टी जादा होती है परिसानिया जादा होती है बरगत का पौधा का चाया भी आपके घर पढ़ना पड़े ऐसी वेबस्ता करें वरना जीवन में मुश्किलें बढ़ जाएगी और फिर आप हाथ मलते रह जाएगे अब यह है आम का पौधा फलदार पौधे कभी में लगाए आम हो अम्रूद हो यह सब पौधे आपके जीवन की प्रेसानियों को बढ़ाते हैं तरकी को रोग देते हैं वैसे बहुत साइब भी बहुत सारी मानेता हैं थी अब उन मानेताओं को लोग छोड़ रहे हैं पर अपनी परंपराओं को निभाना हमारा पर जाए तो यह बैंबू ट्री भी घर में नहीं लगाए तो अच्छा है संतान की तरकी रुख जाएगी धियान रखिएगा और फलदार पौधे तो यूच करना चाहिए घर में फर्णिचर बेकराओं बनाने में इन बातों का और तमाम वास्तु निमों का पालन करते हैं तो कहीं ने कहीं आपके जीवन में अच्छी चीजे होने लगती हैं तो हम आपसे विजा लेते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया जानकर यह अच से सेयर कीजे और कमेंट में हरहर महादेव जरू लेकिएगा धन्यवाद